नमस्कार दोस्तों, मैं किशन पाल और मैं आपको आज बताऊंगा चिपचिपा पानी की समस्या में आपको क्या करना चाहिए। मैं आपको जानकारी ही बताऊंगा आपको क्या करना चाहिए। तो आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि हम हेल्थ से रिलेटेड सभी प्रकार की वीडियो इस चैनल पर अपलोड करते हैं। तो फिर चलिए जानते हैं इसके बारे में। बहुत सारे लोगों को यही समस्या होती है चिपचिपा पानी की।
क्या
ज़्यादातर जो है नए लोगों में ये समस्या देखी जाती है। कहने का मतलब ये है नौजवान लोग होते हैं उनमें ये समस्या ज़्यादातर देखी जाती है। अच्छा, ये समस्या क्या है? समस्या ये है, बहुत सारे लोग ये बताते हैं कि फ़ोन पर बात करने से चिपचिपा पानी की समस्या आती है। जब आप सेक्स इंटरकोर्स के दौरान जाते हैं तब भी आपको चिपचिपा पानी की समस्या होती है और कुछ भी कर नहीं पाते। तो इस प्रकार की समस्या बताते हैं लोग होती हैं, तो इनके लिए आपको क्या करना चाहिए, बेस्ट तरीका क्या है जो इस समस्या को जड़ से ख़त्म कर दे। कुछ लोगों का इस बात पर यह कहना है यानी कि चिपचिपा पानी की बीमारी नहीं है, और कुछ लोगों का ये कहना है कि ये चिपचिपा पानी की बीमारी है, पर ये बीमारी नहीं भी है और है भी।
अगर आप
इसका मैं बताऊंगा आपको एक बीमारी कैसे नहीं है और कैसे है। यानी कि आप जो है कभी-कभी सेक्स इंटरकोर्स के दौरान जाते हैं, आपको ये कभी-कभी समस्या होती है, तब ये आपको बीमारी नहीं है। इस बात का आपको ध्यान रखना है। अगर ये आपको रेगुलर होती है, यानी कि आपको लगातार होती है, हर बार होती है, तो आपको ये बीमारी है, आपको इसका जल्द से जल्द इलाज कराना चाहिए।
अगर
आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको जो है अपने टेस्ट वगैरह कराने हैं।
आप इस
किसी अच्छे डॉक्टर के पास जाइए, यानी कि सेक्सुअल एक्सपर्ट वगैरह, ऐसे लोगों के पास जाने के बाद में वैद्य हकीम के पास तो आप नुस्खे वगैरह खाकर देख चुके हैं, तो आपको क्या है डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा। मैं ये नहीं कह रहा कि आपको उनकी दवाई वगैरह खानी है, कुछ भी नहीं, आपको जो है टेस्ट वगैरह कराने हैं अपने, वो आपको डॉक्टर सब बता देगा, आप अपने टेस्टों को करा सकते हैं।
टेस्ट
यानी कि ये मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आपको अपनी समस्या को जड़ से ख़त्म करना है, और आपकी समस्या में क्या है, यानी कि आपको क्या प्रॉब्लम है, क्या बीमारी है, आपको वो उन टेस्टों से पता लग जाएगा। जब आपको पता लग जाएगा तो आप किसी भी नुस्खे का प्रयोग कर सकते हैं। कि आपने जो टेस्ट वगैरह कराए हैं आपको पता लग जाएगा, तो उसी तरह से आप दवाई खाएंगे तो आपकी समस्या जो है परमानेंटली ठीक हो जाएगी, जीवन में दोबारा कभी नहीं होगी।
मतलब किसी भी
यानी कि आप अगर कोई भी गलती नहीं करते हो। ज़्यादातर तो ये समस्या जो है मास्टरबेशन यानी कि हस्तमैथुन की वजह से भी हो जाती है। और एक केस में और होती है ये समस्या, अगर आप प्रॉन वगैरह यानी कि गलत सोचते हैं, दिमाग में हरदम आपके यही बसा हुआ है, तब भी ये समस्या हो जाती है।
ज़्यादा
बहुत सारे केसों में ऐसा होता है कि टेस्टिस की वजह से ही ये समस्या हो जाती है, मतलब कि अंडकोश की वजह से ही ये समस्या हो जाती है।
इसमें भी
कैसे हो जाती है, यानी कि आपको ये समस्या छोटी है, आपने गौर नहीं दिया कि होगी छोटी मोटी समस्या, कोई बात नहीं है, होने दो, तो इस प्रकार से आपने गौर नहीं दिया तो आपकी समस्या जो है बढ़ती गई बढ़ती गई। अगर आपको ये टेस्टोस्टेरोन लेवल की वजह से ये समस्या है तो आपके जो है टेस्टिस में कमी आने लगेगी, यानी कि टेस्टिस छोटा हो जाएगा या मोटा हो जाएगा, इस प्रकार से आपको जो है दिक्कत आने लगेगी। तो कहने का मतलब ये है कि आपको अपनी समस्या को जड़ से ख़त्म करना है, तो इसके लिए आपको अपनी वजह पहचाननी होगी, यानी कि ये समस्या आपको किस वजह से है, और ये वजह आपको तभी पता लगेगी जब आप अपनी समस्या को देख लेंगे, यानी कि देखेंगे कैसे, मतलब कि जांचें वगैरह करा के।
आपको
तो इस प्रकार से आप अपनी समस्या को जड़ से ठीक कर सकते हैं। तो ये रही मेरी तरफ से थोड़ी सी जानकारी।
तो ये।
वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you for watching. मेरे द्वारा दी गई जानकारी असली एवं सटीक है। ऐसी सटीक जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।